Hello everyone, myself Madhulika Ruhela. स्वागत है आपका मेरे चैनल Madhulika Ruhela पर, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको फुल ट्यूटोरियल दूंगी कि कैसे आप मोबाइल पर google forms क्रिएट कर सकते हैं और ऑनलाइन एग्जाम ले सकते हैं, किस तरह से आप किसी भी लैंग्वेज में अपना गूगल फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं और कैसे किसी भी प्लेटफॉर्म पर उसको सेंड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। गूगल फॉर्म बनाने के लिए सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा क्रोम पर। क्रोम को ओपन करने के बाद क्लिक कर लेंगे। ये हमारा गूगल का होम पेज ओपन हो गया है। अब हमें यहाँ पर आप जो देख रहे हैं एड्रेस बार, इसमें लिखना है www.google.com slash लगाना है। फिर फिर आपको लिखना है फॉर्म्स, और ये देखिए आ गया है ऊपर स्लैश अबाउट। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप इस लिंक के थ्रू इस साइट पर जा सकते हैं। मैंने टच कर दिया है। ये वाली आपको विंडो या स्क्रीन शो होने लगेगी अपने मोबाइल में, तो इसका मतलब है आपने बिल्कुल सही टाइप करा है यूआरएल। अब आपको क्या करना है, गो टू गूगल फॉर्म पर टच करना है और हम सीधे untitled form पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, इस फॉर्म पर जाने के बाद सबसे पहले हमें सेटिंग करनी होती है कुछ। अगर हम टेस्ट पेपर बना रहे हैं या क्वेश्चन पेपर बना रहे हैं तब हमें हर एक क्वेश्चन पर पॉइंट देने पड़ते हैं। अगर हम कोई सर्वे फॉर्म बना रहे हैं तब हम सीधे यहाँ से शुरू कर सकते हैं, मगर अगर हम कोई स्कूल के लिए या किसी इंस्टीट्यूट के लिए टेस्ट पेपर बना रहे हैं, कोई ऑनलाइन टेस्ट पेपर बना रहे हैं, तब हमें कुछ सेटिंग करनी पड़ती है। तो हम ये जो थ्री डॉट दिख रहे हैं इस पर टच करेंगे और सेटिंग बटन पर टच कर देंगे। अब आपके सामने ये सेटिंग्स शो हो रही हैं। यहाँ पर थ्री सेटिंग्स आ रही हैं, जर्नल, प्रेजेंटेशन एंड क्विजेस। ये थ्री सेटिंग्स आ रही हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जर्नल पर जाते हैं, ये देख लेते हैं। कलेक्ट ईमेल एड्रेसेस। अगर आप चाहते हो कि जो भी बच्चे या जो भी पर्सन आपका टेस्ट अटेम्प्ट करे उसका ईमेल एड्रेस भी आप कलेक्ट करें, तब आप यहाँ पर कलेक्ट ईमेल एड्रेस पर टच कर दीजिए। आप इसे स्किप कर सकते हैं अगर आप क्वेश्चन पेपर बना रहे हैं तो। रिक्वायर साइन इन, इसके लिए साइन इन की ज़रूरत पड़ेगी स्टूडेंट को या जो भी पार्टिसिपेंट होगा जो इसे टेस्ट को करेगा उसको। तो अगर आपने लिमिट एक बार रखी कि एक बार ही वो फॉर्म को, टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकता है, तब आप लिमिट टू वन रिस्पॉन्स करेंगे। ये क्वेश्चन पेपर के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। बच्चा सिर्फ एक बार ही टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकता है, उसके बाद उस टेस्ट को वो अटेम्प्ट नहीं कर सकता है। बट अगर आप सर्वे कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि एक और रिस्पॉन्स वो सबमिट कर सके, तब आप इसको यहाँ पर टच नहीं करिएगा। मैं ये क्वेश्चन पेपर बनाना बता रही हूँ तो मैं इस पर टच कर देती हूँ और इसे टिक कर देती हूँ। तो ये सिर्फ एक बार ही रिस्पॉन्स दे सकते हैं, एक बार ही अपना क्वेश्चन पेपर फिल कर सकते हैं और इसके लिए उन्हें एक ईमेल आईडी की नीड होगी। ठीक है, तो ये एडिट आफ्टर सबमिशन अगर आप चाहते हो तो करवाना, तो इस पर टिक करना, बट टेस्ट पेपर के लिए या क्वेश्चन पेपर के लिए ये रिक्वायर्ड नहीं है। आ जाइए क्विजेस पर और make this as a quiz. तो क्विज करने से क्या फ़ायदा होता है, आप पॉइंट्स दे सकते हैं। हर एक क्वेश्चन को आप पॉइंट दे सकते हैं और इसे ग्रेडिंग मिल सकती है। तो मैं इसे टच कर दूंगी। इसके बाद हम यहाँ पर आते हैं release grade immediate after each submission. जैसे ही बच्चा क्वेश्चन पेपर सबमिट करे तब आप चाहते हैं कि उसे स्कोर व्यू हो जाए, या आप चाहते हैं कि लेटर आफ्टर मैनुअल रिव्यू, कि ये आप बाद में अगर बताना चाहते हैं बच्चों को मार्क्स, तब आप सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं इमीडिएट रिस्पॉन्स उन्हें मिल जाए तब आप फर्स्ट वाला ऑप्शन पर टिक कर दीजिए। तो मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पे ही टिक रहने देती हूँ और इन सेटिंग्स को मैं कर देती हूँ सेव। अब ये मेरी सेटिंग्स हो गई हैं, आप देख रहे हो टोटल पॉइंट ज़ीरो आ रहे हैं। तो इस तरीके से मेरी सेटिंग इसकी हो चुकी है। अब हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें देना है अपने टेस्ट पेपर का नेम। सपोज़ मैं ये हिंदी टेस्ट बना रही हूँ तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ हिंदी टेस्ट, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मेरे से पूछा था कि हिंदी में कैसे टाइप करेंगे। तो आज की जब वीडियो मैं बना रही हूँ मोबाइल की, तो मैं हिंदी में ही टाइपिंग आपको बता रही हूँ कि आप कैसे कर सकते हैं। यहाँ मैं हिंदी टेस्ट लिख रही हूँ। अगर आप चाहते हो कि ये भी आप हिंदी में लिखो तब आप यहाँ पर लिख लीजिए। ये देखिए मोबाइल में से आप हिंदी सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से लिख लीजिए हिंदी में। तो ये मैंने लिख लिया हिंदी परीक्षा। डिस्क्रिप्शन में इंग्लिश में लिख लेती हूँ, क्योंकि ये मैंने आपको बता ही दिया है कि हिंदी में आपको कैसे मोबाइल से टाइप करना है। जो आपका कीपैड होता है उसमें जो लैंग्वेज का बटन होता है वहाँ से आप कोई भी लैंग्वेज ले सकते हैं। जैसे सपोज़ मैं यहाँ पे ये देखिए इतनी सारी लैंग्वेज आ रही हैं। तो मैं यहाँ से Hindi, Hindi Latin add language करके अगर मुझे किसी और भी लैंग्वेज में करना है तो मैं यहाँ से वो लैंग्वेज कोई सी भी सेलेक्ट कर सकती हूँ। और उस जैसे संस्कृत में बनाना है तो मैं संस्कृत में भी टेस्ट पेपर अपना क्रिएट कर सकती हूँ। तो इस तरीके से आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। मैं बैक जा रही हूँ यहाँ पर और अब मैं डिस्क्रिप्शन इंग्लिश में ही लिख देती हूँ। तो ये this test is for your evaluation, ठीक है ना, ये मैंने लिख दिया this test is for your evaluation. और इसके बाद यहाँ पर आप क्लास लिख सकते हैं, सपोज यहाँ पर क्लास टेंथ कर सकते हैं, इस तरह से आप कर सकते हैं। अच्छा, आप ये जो आप ऊपर देख रहे हो, जब आप इस पर टच करोगे तो यही हिंदी परीक्षा जो लिखा है वो यहाँ लिखकर आ जाएगा और इस नाम से आपका गूगल फॉर्म google drive में सेव हो जाएगा। देखिए मैं बता रही हूँ, इस पर टच करिए एक बार, ये देखिए आ गया। अगर आप नाम चेंज करना चाहते हैं तो अभी कर सकते हैं, मैं नहीं करना चाहती। तो अब मेरे गूगल फॉर्म में ये फॉर्म सेव हो गया है google drive के अंदर और उसका नाम हिंदी परीक्षा हो चुका है। अब सबसे पहला सवाल कि आपको क्या पहला प्रश्न क्या रखना है या पहला क्वेश्चन क्या रखना है। हिंदी परीक्षा कर रही हूँ इसीलिए मैंने प्रश्न बोल दिया है, आप प्लीज़ कंफ्यूज ना हो, ये सिर्फ हिंदी के लिए मैं बता रही हूँ। मैंने आपको यहाँ पर उस प्रॉब्लम को भी सोल्यूशन बताया है कि अगर आपको किसी और लैंग्वेज में पेपर बनाना हो तो आप वो कैसे कर सकते हैं with the help of your mobile. तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन होना चाहिए नेम। मैंने यहाँ टाइप कर दिया नेम। नेम का टाइप करने के बाद ऑटोमेटिकली वो शॉर्ट आंसर ले लेता है। अगर नहीं लेता है तो आप इस एरो पे क्लिक करिए और यहाँ से शॉर्ट आंसर को टच कर दीजिए, यहाँ शॉर्ट आंसर आ जाएगा और इसी फील्ड को रिक्वायर्ड कर दीजिए। मैं कहूँगी अगर आप क्वेश्चन पेपर बना रहे हैं तो हर एक क्वेश्चन को रिक्वायर्ड करिए, जिससे बच्चा कोई भी क्वेश्चन छोड़े ना बाय मिस्टेक और फिर वो बाद में टीचर से ना कहे कि मैम मैं ये वाला क्वेश्चन गलती से छोड़ गया हूँ। तो प्लीज़ सारे क्वेश्चंस को रिक्वायर्ड करिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन डिलीट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, कॉपी करना है तो इस बटन से कर सकते हो, और आपको अगर कोई आंसर की बनानी है तब आप बनाते हो इस वाले ब्लू बटन से, जो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो नेम हो गया, यहाँ पर आंसर की की तो कोई नीड नहीं है। अब यहाँ नीचे आपको प्लस साइन दिख रहा है, उस पर एक बार टच करिए और इसके बाद अगर आप रोल नंबर देना चाहते हो, सेक्शन देना चाहते हो तो वो फील्ड आप यहाँ पर लिख सकते हो। चलिए मैं आपको सेक्शन लिखकर बता देती हूँ। हो सकता है उस बच्चे का सेक्शन कुछ और हो टेंथ में, तो मैं यहाँ पर सेक्शन ले लेती हूँ। इसे भी मुझे शॉर्ट टाइप लेना पड़ेगा।
या मैं क्या कर सकती हूँ, चेक बॉक्स करवा सकती हूँ। मैं चेक बॉक्स बना के दिखाती हूँ आपको कैसे कर सकते हैं। मैं यहाँ पर दे रही हूँ सेक्शन, मैं दे रही हूँ ए, फिर बी, सी, डी। तो जिस भी में होगा बच्चा वो उसको अटेम्प्ट कर देगा, ठीक है ना। तो ये हो गया। अब प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद फर्स्ट क्वेश्चन हम लिखते हैं। तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख रही हूँ, क्वेश्चन वन, कुछ भी क्वेश्चन लिख देती हूँ। व्हाट इज, कुछ भी क्वेश्चन मैंने लिख दिया। अब आप क्या चाहते हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चाहते हो तो इस पर आप मल्टीपल चॉइस पर टिक रखिए, नहीं तो डाउन एरो से आप जो भी ऑप्शन चाहते हैं वो यहाँ से आपको मिल जाएगा। आप यहाँ से कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो मैं यहाँ से मल्टीपल चॉइस ही रहने देती हूँ और यहाँ पर मैं देती हूँ मंडे। ये मैं आपको बता रही हूँ आपको कैसे करना है। ट्यूसडे ये अपने आप ले रहा है, बट आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने चार ऑप्शन ले लिए। अब मुझे इसे रिक्वायर्ड करना है पहले तो, और यहाँ से आंसर की सेलेक्ट करनी है। तो सपोज मैंने ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया मंडे और यहाँ पर दे दिया वन पॉइंट, तो मेरा करेक्ट ऑप्शन हो गया मंडे, कि जिस दिन मैं टेस्ट लूँगी उस दिन मंडे होगा, और मैंने इसे डन कर दिया है। तो इस तरीके से आपका वन क्वेश्चन क्रिएट हो चुका है। यहाँ आप थ्री डॉट देख रहे हैं, इस पर अगर आप टच करेंगे तब आपको मिलेगा option description, go to section based on answer और शफल ऑप्शन के ऑर्डर। अगर आप ऑप्शन के ऑर्डर शफल करना चाहते हैं तब आप यूज़ कर सकते हैं इसको, या डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं कि आपको इस क्वेश्चन में क्या करना है तब, या फिर रिमूव करना चाहते हैं या डुप्लीकेट करना चाहते हैं किसी भी आइटम को, तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलते हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हैं। बैक जा रही हूँ मैं, अब प्लस कर रही हूँ, एक और क्वेश्चन कोई सा भी ले लेती हूँ, फिर आगे का फर्दर हम चीज़ करेंगे। सेकंड क्वेश्चन मैं ले रही हूँ, which country is ready to fight with India? Multiple choice ही रखते हैं। सबसे पहले दे देती हूँ चाइना। ऐड ऑप्शन पे टच करते हैं।
ये मैंने कुछ ऑप्शंस दे दिए हैं, ठीक है। अब मैंने इसमें रिक्वायर कर दिया, फिर से आंसर की पर गए और यहाँ से ले लिया चाइना, पॉइंट दे दिया वन। बहुत बार क्या होता है पॉइंट देना भूल जाते हैं हम, तो ध्यान से देखिएगा, हर बार आपको क्वेश्चन के अंदर पॉइंट ज़रूर देने हैं। डन कर देंगे तो ये मेरा टू क्वेश्चंस क्रिएट हो गए हैं। अब एक बार हम प्रीव्यू देख लेते हैं। तो प्रीव्यू कैसे देखते हैं, ये थ्री डॉट पे एक बार टच करिए, सबसे पहला ऑप्शन आएगा प्रीव्यू। आई बटन बना होता है बहुत बार, उस पर टच कर दीजिए। ये देखिए हिंदी परीक्षा कि आप हिंदी में कैसे टाइप कर सकते हैं। देन डिस्क्रिप्शन, रिक्वायर्ड भी कौन कौन सा क्वेश्चन आपको कंपलसरी करना है, उस पर स्टार साइन लगा हुआ है तो वो बता रहा है रिक्वायर्ड, ये सारे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने ही है। नेम आ गया, सेक्शन आ गया, पहला क्वेश्चन आ गया what is the day today, वो आ गया आपका वन पॉइंट का। सेकंड क्वेश्चन आ गया which country is ready to fight with India, तो ये क्वेश्चन सेकंड आ गया। तो अगर आप सबमिट करोगे तो ये फॉर्म इस तरीके से दिख रहा है। तो फॉर्म बिल्कुल ठीक है। अब हम इस बैक बटन से बैक जाते हैं। अगर आपको कुछ एडिट करना होता है, मैं एक बार और दिखा देती हूँ। आप यहाँ से भी एडिट कर सकते हो और यहाँ से भी इस पेन बटन पे क्लिक करके आप इसी वाले पेज पर वापस आ जाएंगे और एडिटिंग कर पाएंगे। शफल करना है कोई भी क्वेश्चन को, सपोज़ आप चाहते हो कि इसका ऑर्डर मुझे ठीक नहीं लग रहा है, मैं इसे सेकंड क्वेश्चन को पहले चाहती हूँ और फर्स्ट क्वेश्चन को बाद में चाहती हूँ। ये जो सिक्स डॉट होते हैं इन पर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे और फिर लॉन्ग प्रेस करके हम इन्हें कहीं भी शफल कर सकते हैं। देखिए मैं फिर करके दिखा रही हूँ आपको। ये अगर मुझे फिर से ऐसे करना है, सिक्स डॉट पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और ये ड्रैग कर देंगे नीचे। अगर मुझे कोई क्वेश्चन रिमूव करना है तब वही सिक्स डॉट पर टच करेंगे। नीचे देखिए डिलीट ऑप्शन आ रहा है, इस वाले बटन को जैसे ही मैं टच कर दूंगी डिलीट हो जाएगा। ये आइटम डिलीटेड। अब एक ही क्वेश्चन मेरा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस तो इस तरीके से आप क्वेश्चन क्रिएट कर सकते हैं। सपोज आपको कोई और क्वेश्चन ऐड करना है, प्लस के साइन पे क्लिक करा, क्वेश्चन आपने कोई आप इमेज से पूछ रहे हैं, आइडेंटिफाई दिस इमेज, तो आपको इमेज लेना पड़ेगा। ऑप्शन वन इमेज पे क्लिक करिए, इंसर्ट इमेज, आपको अपलोड करना है, ब्राउज कर लीजिए। सपोज मैं फाइल में से ब्राउज कर रही हूँ, सपोज मैंने ये पिक्चर ले ली, तो मेरे ऑप्शन वन में ये पिक्चर आ चुकी है कि व्हाट इज़ दिस इमेज. तो मैं और कोई ऑप्शन नहीं देना चाहती, मल्टीपल चॉइस नहीं देना चाहती, मैं शॉर्ट आंसर देना चाहती हूँ। तो आपका आंसर होगा आइडेंटिफाई दिस इमेज. आपने करा शॉर्ट आंसर, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे शॉर्ट आंसर, ठीक है। इसके बाद आप इस वाले इमेज पे क्लिक करेंगे, इमेज बटन पर, इंसर्ट इमेज, और ये आपकी इमेज इंसर्ट हो जाएगी। अब बच्चा जो भी आंसर लिखेगा वो यहाँ पर टाइप हो जाएगा। अब इस पे जाएंगे हम आंसर की पर, पॉइंट दे देंगे और राइट आंसर यहाँ पर लिख देंगे। तो यहाँ पर मैं करेक्ट आंसर टाइप कर देती हूँ, एस यू एन सन। हो सकता है कोई स्मॉल लेटर में लिख दे, तो दोनों आंसर करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। और डन कर दीजिए इसको। तो ये आपके क्वेश्चन बन गया सेकंड वाला, दोनों कैपिटल लेटर या स्मॉल लेटर दोनों आंसर आपके करेक्ट हो गए। और इसको कर दीजिए, ठीक है। ये ऊपर आ रहा है, वही शफल करना मैंने जैसे आपको बताया है। और बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप प्लस साइन पे तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। यहाँ से अगर आपको किसी प्रीवियस फॉर्म में से कोई क्वेश्चन लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, आप यहाँ से ले सकते हैं। अगर आपको कोई टाइटल ऐड करना है तब आप यहाँ से इस वाले बट, थर्ड बटन पे क्लिक कर सकते हैं और कुछ टाइप कर सकते हैं। इसके बाद इमेज इंसर्ट करनी है तो ये बटन है आपका फोर्थ नंबर का। कोई वीडियो इंसर्ट करनी है तो आप यहाँ से वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो प्ले होगी पूरी और उसके बाद उसका क्वेश्चन आप यहाँ पर पूछ सकते हैं कि इस वीडियो में ये कैरेक्टर कौन था या किस तरीके से आप जो भी क्वेश्चन आप चाहें वो वहाँ से पूछ सकते हैं। तो आप वीडियो सर्च कर सकते हैं या आप उसका सीधे यू आर एल लिख कर उसे सेलेक्ट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू. इसके बाद सेक्शन अगर आपको बनाना है तो इस वाले सेक्शन बटन पे क्लिक करते हैं, जिससे आपके क्वेश्चन अगर लॉन्ग है, क्वेश्चन पेपर लेंदी है, तो सेक्शन वाइज आप उसे डिवाइड कर सकते हैं। इंग्लिश टेस्ट पेपर वालों के लिए ये बहुत अच्छा है कि वो ग्रामर का और लिटरेचर का पोर्शन अलग-अलग कर सकते हैं। तो ये टू पॉइंट्स का मेरा टेस्ट पेपर बन गया है। अब क्या करते हैं, अगर आपको क्या करना है, इसको सेंड करना है किसी बच्चे को, तो आपको इस वाले ये जो तीर का सा निशान है इस पर एक बार टच करना है। तो ये आ गया आपके पास ऑप्शन। इसमें से लेंगे हम, आप ईमेल के थ्रू करना चाहते हैं तो आप ईमेल से किसी को भी भेज सकते हैं इसको। मैं यहाँ से लिंक कॉपी कर रही हूँ तो ये सेकंड बटन पर टच कर दूंगी। ये लिंक आ गया है मेरे टेस्ट पेपर का बनकर। मैं इसे शॉर्ट कर लूँगी लिंक को। ये शॉर्ट हो गया है मेरा लिंक। अब मैं इसे कॉपी कर लूँगी कॉपी बटन पर टच करके। अब क्या करना है मुझे, मैं यहाँ से जाती हूँ Whatsapp पे। अगर मुझे Whatsapp में किसी को भेजना है तो मैं यहाँ से सेलेक्ट करके उस ग्रुप को लॉन्ग प्रेस करूँगी, पेस्ट कर दूँगी और ये मेरा लिंक यहाँ पर चला गया। अगर मुझे टीम्स में भेजना है तो मैं टीम्स पर जाऊँगी, यहाँ से मैं कैलेंडर पे जाके ये देखिए जैसे मैंने ये मीटिंग ज्वाइन करी, यहाँ से ऊपर ये जो चैट बटन है इस पर क्लिक करेंगे हम, यहाँ लॉन्ग प्रेस कर देंगे और इस तरीके से ये तीर वाले निशान पर जैसे ही मैं टच करूँगी ये पोस्ट हो जाएगा। ये मेरे बेटे का है इसलिए मैं ये नहीं कर रही हूँ, बस आपको यहाँ पर इस बटन पर टच करना है और ये चीज़ यहाँ पर पोस्ट हो जाएगी।
Zoom में लिंक शेयर करना चाहते हैं तो Zoom को ओपन कर लीजिए, मीटिंग ओपन कर लीजिए और मीटिंग ओपन होने के बाद।
यहाँ से चैट में जाइएगा, Zoom पर जाइए, यहाँ पर चैट पर जाइए, एवरीवन सेलेक्ट होना चाहिए यहाँ से, इसे एवरीवन को सेलेक्ट करिए, चैट में इनपुट बॉक्स में यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करिए और इसे इस तरीके से सेंड कर दीजिए लिंक को और ये सबको लिंक मिल जाएगा। अब जब ये लिंक मिल जाता है तो ये कैसे स्टूडेंट को दिखेगा वो भी देख लेते हैं। एक बार टच कर दीजिए इसको। Forms dot G L E would like to open Google Play services, allow कर दीजिए इसको। ये देखिए इस तरीके से स्टूडेंट के सामने ये फॉर्म खुलेगा। सबसे पहले हमें साइन इन करना पड़ेगा, तो साइन इन करना है जीमेल अकाउंट के साथ। मैं साइन इन कर रही हूँ। अब किस तरीके से करेंगे पेपर, सबसे पहले नाम लिख देंगे। मैंने लिख दिया Madhulika Ruhela, सेक्शन दे दिया मैंने, ये दे दिया मैंने आंसर मंडे और इसमें आंसर कर दिया मैंने S U N sun, submit कर दिया। देखिए ये ऑप्शन आ गया, व्यू स्कोर पर टच करेंगे तो मुझे टू में से टू मार्क्स मिले हैं और मेरे करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहे हैं।
इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी google forms पे कि कैसे आप
अपने कंप्यूटर पर गूगल फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। मोबाइल पर मैंने इसीलिए बताया क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं होता है, तो वो किस तरीके से अपना फॉर्म क्रिएट करें। तो ये वीडियो मैंने उन्हीं लोगों के लिए बनाई है स्पेशली कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल पर ये फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं। और मैंने वहाँ पर फॉर्म प्रेजेंटर यूज़ किया था। देखिए, फॉर्म प्रेजेंटर यूज़ करने से अगर आप बेसिक प्लान ले रहे हैं तो आप एक मंथ में सिर्फ हंड्रेड टेस्ट ही करवा सकते हैं। अगर आप वन मंथ में सिर्फ हंड्रेड टेस्ट ही करवाते हैं एक ईमेल आईडी पर, तब आप फॉर्म प्रेजेंटर का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपका फॉर्म के अंदर टाइमर लग जाता है। बट अगर आप चाहते हैं कि आप कितनी भी बार टेस्ट लें और आपके जो स्टूडेंट की लिमिट है वो हंड्रेड प्लस है, तब आप फॉर्म प्रेजेंटर का यूज़ मत करिए, या फिर आप पेड प्लान ले लीजिए जिससे आप अनलिमिटेड टेस्ट ले पाएँ। अदरवाइज़ आपको जो मैंने ये तरीका बताया है आप वो फॉलो करिए।
फ्रेंड्स, अब आप अटेम्प्टेड टेस्ट का रिस्पॉन्स कैसे चेक करेंगे? यहाँ आपको देखिए रिस्पॉन्सेज में वन दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने टेस्ट किया है। तो आपको मैं एक तरीका बता देती हूँ। सबसे पहले जाइए अपना क्रोम खोलिए और यहाँ पे टाइप करिए drive dot google dot com. Start button पे टच करिए और इसके बाद आपकी ड्राइव ओपन हो जाएगी। ये सारे जितने भी google drive में आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे वो शो होंगे। हिंदी परीक्षा वाले फॉर्म को टच कर दीजिए। अब अगर आप एडिट करना चाहते हो तो थ्री डॉट पे टच करिए, ओपन इन न्यू विंडो पे टच करिए, अपने ईमेल आईडी के साथ लॉगिन करिए, ओके करिए, तो ये फॉर्म आपका एडिटेबल हो जाएगा, आप इसे एडिट कर सकते हैं। अब रिस्पॉन्सेज बटन पर आपको वन दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मैंने यहाँ पर टेस्ट एक बार किया था। आप इस पर टच करिएगा रिस्पॉन्सेज बटन पर और आपको रिस्पॉन्स नीचे शो होने लगेगा। ये देखिए सारा कितने पेपर करे हैं, क्या क्या लिखा है, सब कुछ यहाँ पर शो हो रहा है। अब आप चाहते हो कि आपकी न्यू स्प्रेडशीट बन जाए, ये रिस्पॉन्स आपके excel file के अंदर सेव हो जाए, तब आप ये जो बटन बन रहा है ग्रीन कलर का और वाइट प्लस साइन है, इस पर एक बार टच कर दीजिए। जब आप इस पर टच कर देंगे तो वो आपसे पूछेगा क्या आप क्रिएट करना चाहते हो स्प्रेडशीट, तो आप क्रिएट बटन पर टच कर दीजिए। जब आप इस बटन पर टच करेंगे तो फिर से वो आपसे ईमेल आईडी मांगेगा। ईमेल आईडी सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए तो आपकी स्प्रेडशीट तैयार हो जाएगी और उसमें आपका नेम, आपका जो भी स्कोर है, स्टूडेंट ने जिस तरीके से टेस्ट किया है, कौन-कौन से क्वेश्चन सही अटेम्प्ट करे हैं, वो सब यहाँ पर शो होने लगेगा। तो इस तरह आपका फॉर्म भी क्रिएट हो जाएगा मोबाइल में और आपकी स्प्रेडशीट जो रिस्पॉन्सेज की है वो भी आपके मोबाइल में क्रिएट हो जाएगी।
That's all for today's video friends. तो आप अब बना सकते हैं गूगल फॉर्म अपने मोबाइल के अंदर और ले सकते हैं ऑनलाइन किसी भी सब्जेक्ट का टेस्ट और किसी भी लैंग्वेज में आप अपना फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब टू माय चैनल, और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो प्लीज़ लाइक और comment on my videos. I will wait for your comments. तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।